नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल mayacreations में। और जैसे कि आपने देखा, मैं यहाँ पे फिर से एक वीडियो लेके आई हूँ जो कि है blouje cutting की। तो बहुत ही सिंपल तरीके से हम yolkpattiblouje cutting करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास एक मीटर अस्तर का कपड़ा जिसे हमने कर लिया है डबल फोल्ड। और यहाँ पे हम 34 की साइज़ बना रहे हैं, तो यहाँ पे 11 इंच पे हमने फोल्ड किया है कपड़े को, क्योंकि एक्स्ट्रा मार्जिन ज़्यादा रखनी पड़ती है। और हम फ्रंट का पल्ला पहले कर लेंगे मार्किंग। यहाँ पे 30 इंच आप देख सकते हैं, टोटल लंबाई 30 इंच है, तो हमने 15 इंच पे मार्किंग कर ली है। और यहाँ पे 6 इंच ये हमारी कंधे की पट्टी है जो 34 के लिए चाहिए। और यहाँ पे साढ़े छः इंच आर्म होल के लिए हमने लिया है। जिस साइड से हम खुला रखते हैं, यानी कि फोल्ड जो हमारा साइड है खुला हुआ, वो हमारी आर्म होल की साइड होती है। यहाँ पे गले के लिए हमने लिया है ढाई इंच और यहाँ से आधा इंच हम थोड़ा सा बेंड कर देंगे लाइन को, आधा इंच इधर से आधा इंच इधर से, ताकि हमारा कंधा जो है वो ना सरके। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। यहाँ पे छः इंच आगे का गला है, इसको हम राउंड कर लेंगे। तो आगे का गला आप छः इंच ही रखें, ज़्यादा रखेंगे 34 की साइज़ में तो वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, आगे से डीप हो जाएगा। यहाँ से साढ़े चार इंच और ये यहाँ से लगभग है आपका साढ़े छः इंच। तो ये हमारी योक पट्टी हो गई। ऐसे तिरछी लाइन हम बना लेंगे। यहाँ से बीचों बीच में लगभग ढाई इंच पे हम प्लेट की मार्किंग करेंगे और यहाँ से तीन इंच। तो ये हमारी प्लेट्स की मार्किंग हो गई। यहाँ से चार इंच और यहाँ से लगभग ढाई इंच। प्लेट्स की मार्किंग बराबर होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे एक इंच और यहाँ से सात इंच हमने लिया है। सॉरी, मेरा वीडियो थोड़ा सा मिसप्लेस हो गया इसमें। यहाँ से तीन इंच। तो ये जो है ये हमारी प्लेट्स की मार्किंग हो गई और ये हमारा फ्रंट का पल्ला हो गया। ये साथ ही हम बैक के पल्ले में थोड़ा सा जो है वो आगे के फ्रंट में जो हमने राउंड बनाया है वो हमने बहुत डीप लेके बनाया है। साथ में अगर आप बैक की मार्किंग कर रहे हैं थोड़ा सा आधा इंच बढ़ा के राउंड बनाएं। यहाँ से दस इंच पे हमने पीछे का गला मार्किंग कर लिया है।
बस हम मटका गला यहाँ पे शेप दे देंगे। तो बहुत ही ईजी तरीके से हमने इसकी कट ली है cutting. यहाँ से चार इंच और यहाँ से लगभग पाँच इंच। ये हमारी पीछे की प्लेट्स हो गई जो दोनों तरफ हम डालेंगे। तो कमर की फ़िटिंग जो है वो हम अपने सिलाई के समय ही कर लेते हैं। चौथाई भाग पे जितनी आपकी कमर है उस हिसाब से आप, जैसे आपकी कमर 28 है तो आप सात इंच लेकर के और मार्किंग कर लें। कमर की ना, कमर का नाप हम यहाँ पे इसलिए नहीं देते हैं क्योंकि जब भी आप फिटिंग करने जाओ तो फिटिंग का जो मार्जिन है वो बाद में पता चलता है, इसीलिए हम ज़्यादा जो है वो अभी फ़िलहाल cutting के समय हमने कमर की कोई मार्किंग नहीं रखी है। तो इसे हमने कर लिया है कट और बीच से यहाँ से हम अलग कर लेंगे। यहाँ से cutting करने के बाद जो है हम दोनों तरफ प्लेट्स की मार्किंग कर लेंगे। ये जो प्लेट्स में कपड़े जाते हैं इसीलिए हम एक्स्ट्रा मार्जिन बढ़ा के रखते हैं और साथ में ही अगर कभी इन फ्यूचर आप हेल्दी हुए, आपको मार्जिन चाहिए blouje में खोलने के लिए, तो इसलिए हमेशा एक्सेस कपड़ा ज़्यादा ही बढ़ा के लें। जब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो वहाँ पे प्लीज़ एक बेल आइकन होगा जिसे दबाना आप ना भूलें, और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर देना मत भूलिएगा। मुझे बहुत ज़रूरत है आपकी सपोर्ट की। ये देखिए यहाँ पे बैक का पल्ला भी हमने निकाल लिया है। साथ में आपको जिस साइज़ की भी blouje की blouje चाहिए, सिंगल कटोरी, डबल कटोरी, yolkpatti, सादा blouje, सारी साइजेस की blouje जो है मेरे cutting videos, stitching videos मेरे चैनल पे अवेलेबल है, एक बार आप ज़रूर देखें। यहाँ पे जो है हमारे बचे हुए कपड़े में हम आस्तीन की मार्किंग करेंगे। तो कपड़े को पहले हमने किया है डबल फोल्ड, फिर इस तरीके से चार बार फोल्ड कर लिया है। और यहाँ पे हम लगभग लेंगे अपना नौ इंच और चार इंच यहाँ से हमने लिया है, लगभग दो इंच यहाँ से लिया है। तो नौ इंच जो है वो रैंडम साइज़ है। यहाँ पे है एक इंच यहाँ से और यहाँ से है एक इंच। उसके बाद हम थोड़ा सा राउंड चार सॉरी तीन इंच और यहाँ से थोड़ा सा राउंड दे करके जो है हम आस्तीन की मार्किंग कर लेंगे। तो ये हो गया हमारे आस्तीन का cutting. तो छोटी ही आस्तीन बनेगी इसकी। अगर आपको किसी भी साइज़ में blouje की cutting वीडियो चाहिए तो प्लीज़ आप मेरे चैनल का रिव्यू एक बार ज़रूर करें। और होप मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। साथ में अपने कमेंट देना मत भूलिएगा। तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. ये पूरी cutting हो गई।